Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, दिन के दो बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जिसमें General Studies के अलग अलग सब्जेक्ट्स को हम लोग यहाँ डील करते हैं। कभी हम History पढ़ते हैं, Polity पढ़ते हैं, इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं। तो आज ट्यूसडे है, ट्यूसडे के दिन होता है Science and Technology. तो आज हम पढ़ेंगे Science and Technology और Science and Technology के अंदर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम क्या है, Space Technology. तो Space Technology के बारे में आज समझेंगे कि भाई Space Technology से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इसके अंदर क्या-क्या जो है इसके पार्ट्स हैं, इन सारी चीज़ों पर बहुत अच्छे से नज़र डालेंगे ताकि space रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं एकदम बेसिक से अगर हमारी स्ट्रांग रहेंगी तो हम आगे कोई भी अगर इसके अंदर टॉपिक्स पढ़ेंगे तो हमें समझने आएगा कि हम किसकी बात कर रहे हैं। गुड आफ्टरनून एवरीवन, शुरू करते हैं सेशन जो किसके बारे में है। Space Technology के अलावा इस लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन है तो मुझसे यहाँ से पूछ सकते हैं। देखते हैं तो हम बात कर रहे हैं किसकी, Space Technology. Space Technology या इसको आ, क्या कहा जाएगा, तो इसको कहा जाएगा आपका अंतरिक्ष यांत्रिकी। हिंदी में इसको क्या कहेंगे, अंतरिक्ष या प्रौद्योगिकी। तो ये क्या है, एक अंतरिक्ष में जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अब देखिए इससे जुड़ी हुई जो चीज़ है इस पर ध्यान देना है हमको। मान लिया जाए कि ये क्या है आपका सूर्य है, सन है। अब होता क्या है कि सन के आसपास आप देखेंगे तो क्या घूमते हैं, तो आपको यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे अलग-अलग ग्रह घूमते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, प्लैनेट्स बोलते हैं। और इन प्लैनेट्स के अराउंड कुछ चीजें घूमती हैं जिनको क्या कहा जाता है, जिनको हम कहते हैं उपग्रह, सैटेलाइट्स। तो देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम बात क्या कर रहे हैं कि भाई जो space है, space में हमारा जो स्टार है, हमारा जो स्टार है, हमारा जो तारा है वो क्या है, सूर्य है। अब इस सूर्य के आसपास कौन परिक्रमा करेगा, कौन जो इसके अराउंड जो है रेवोल्यूशन कर रहा है, तो वो प्लैनेट्स कर रहे हैं। अलग-अलग प्लैनेट्स हैं हमारे यहाँ, इसमें अर्थ भी है, इसके अंदर जो है जुपिटर भी है, इसके अंदर सैटर्न भी है, शनि भी है, बृहस्पति भी है, ऐसे बहुत सारे ग्रह इसके आसपास घूम रहे हैं। तो space के अंदर हमें मेनली क्या चीज़ें मिल रही हैं, हमें एक स्टार मिल रहा है, हमें स्टार के अलावा प्लैनेट्स मिल रहे हैं, और प्लैनेट्स के बाद हमें एक और चीज़ मिल रही है जो इन्हीं के होते हैं जिनको कहा जाता है सैटेलाइट्स।
तो हमें क्या मिल गया? सैटेलाइट्स, जिसको हम क्या कह रहे हैं? उपग्रह। ये हो गए आपके ग्रह, ये हो गया आपका तारा। ये तीन चीजें आपको space में देखने मिलती हैं मेनली। तो यहां तक तो आपने देखा हुआ है, समझा हुआ है। अब होता क्या है इसी से जुड़ा हुआ, अगर हम बात करें कि भाई जो सैटेलाइट्स होती हैं वो सैटेलाइट्स दो तरह की होती हैं। एक है नेचुरल सैटेलाइट्स और दूसरी होती हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स। इन्हीं को कहा जाता है प्राकृतिक उपग्रह। और दूसरा जो हो गया वो क्या हो गया? वो हो गया आपका कृत्रिम उपग्रह। तो यही कुछ चीजें होती हैं। तो ये तो आपको समझ में आ रहा है कि भाई space में जाने पे आपको सन रोजाना दिखता है, हम अर्थ पे रहते हैं, ये एक प्लैनेट है। अब अर्थ के अराउंड आपको क्या मिलेगा? मून देखने मिलेगा। ये मून भी घूमता रहता है, कभी हमें फुल मून दिखता है, कभी हमें न्यू मून दिखता है, मतलब कभी हमें पूर्णिमा दिखती है, कभी अमावस्या दिखती है, और मून के अलग-अलग फेसेस देखने मिलते हैं। तो मून अलग-अलग जगह पर फेसेस बदलता रहता है। इसके बाद ये क्या चीज़ है? मून तो हमारी आर्टिफिशियल सैटेलाइट हो गई, चंद्रमा तो हमारा प्राकृतिक उपग्रह हो गया। अब जो ये बात कर रहे हैं हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स को, कि हम space में अपने हिसाब से अपने पर्पस को फुलफिल करने के लिए क्या भेज देते हैं? हम अपने पर्पस को फुलफिल करने के लिए भेजते हैं सैटेलाइट्स को। सैटेलाइट्स को भेजा जाता है, मतलब उपग्रहों को भेजा जाता है। तो क्या वो नेचुरली मिलते थे हमें? नहीं, वो नेचुरली नहीं है, वो तो हमने उनको क्रिएट किया हुआ है। तो इसलिए हमने उनको नाम क्या दिया हुआ है? आर्टिफिशियल सैटेलाइट या कृत्रिम उपग्रह, क्योंकि हम अपने पर्पस को फुलफिल करने के लिए काम कर रहे हैं। हमारा क्या पर्पस है इन सैटेलाइट्स को भेजने के लिए? तो अगर हम बात करें सैटेलाइट्स की, तो आज हम घर में टीवी देख पा रहे हैं, डीटीएच कनेक्शंस है, इंटरनेट यूज़ हो पा रहा है, जीपीएस सर्विस हम यूज़ कर रहे हैं आसानी से। हम जो है गूगल अर्थ को इस्तेमाल कर लेते हैं, जिसमें अर्थ के अलग-अलग पॉइंट्स पर हमें पृथ्वी की जितनी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें पता चल रही हैं। तो ये चीज़ें क्या हैं? ये हम क्या यहाँ पर बैठे-बैठे पता कर रहे हैं या space से ये सारी चीज़ों को मॉनिटर किया जा रहा है? कहीं पर कहीं बहुत ज़्यादा बाढ़ आई हुई है या कहीं तूफान आने वाला है, ये सारी चीज़ों को ऑब्जर्व कौन कर ले रही है? ये सैटेलाइट्स कर ले रही हैं। तो मतलब हम अपना जो भी हमारे काम है, हमारे जो जो पर्पस हैं, उनको फुलफिल करने के लिए हम क्या करते हैं? हम सैटेलाइट्स को यूज़ करते हैं। लेकिन वो कैसे सैटेलाइट्स होते हैं? हमारे द्वारा बनाए गए होते हैं, मैन मेड सैटेलाइट्स होते हैं। मैन मेड सैटेलाइट्स का मतलब सीधा सीधा सा ये अर्थ हुआ कि भाई ऐसी सैटेलाइट्स के बारे में बात कर रहे हैं जो कृत्रिम तौर पर बनाई गई हैं, किसी जो है लेबोरेटरीज में बनाई गई हैं, किसी space सेंटर्स में बनाई गई हैं, जिसमें अलग-अलग चीज़ें जोड़ी गई हैं।
सैटेलाइट हम्म करेंगे, इस पर भी समझेंगे। अभी पहले आप इतना जो है, अभी केवल space की बात करिए, सैटेलाइट्स पर भी मैं अभी बता रहा हूँ कि सैटेलाइट्स कैसे करती हैं। तो हमने देखा भाई जो अंतरिक्ष है, space है, उसके अंदर सन तो है, सन के अराउंड जो है आपका क्या है, ग्रेविटेशन भी है। ग्रेविटेशन हमने फिजिक्स में अभी पढ़ा ही है, उसमें मैंने आपको एक फोर्स भी बताया था, सेंट्रिपेटल फोर्स। तो सेंट्रिपेटल फोर्स जो होता है अभिकेंद्रीय बल के कारण ये सारी चीज़ें इसके अराउंड घूमती रहती हैं। सेम चीज़ ये जैसे अर्थ है, तो अर्थ के अराउंड भी कोई ना कोई चीज़ घूम रही है। तो हमारे पास मोटी मोटी ये चीज़ें आ जाती हैं। अब जो हमें बात करनी है वो किसकी करनी है, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स की, कृत्रिम उपग्रह की बात करनी है। तो देख लेते हैं कृत्रिम उपग्रह के बारे में। देखिए हम बात कर रहे हैं किसकी, एक कृत्रिम उपग्रह। ये कृत्रिम उपग्रह क्या है, तो यही है आपका आर्टिफिशियल। अब इस आर्टिफिशियल सैटेलाइट से हमें क्या करना है, हमें मान लिया जाए वेदर कंडीशन पता करनी है, हमें पता करनी है मौसम की जानकारी, हमें कहीं पर फ्लड्स के बारे में पता करना है, कितना क्षेत्र बाढ़ग्रस्त है, कहीं पर ड्रॉट के बारे में पता करना है, कहीं पर सूखा पड़ रहा है उसके बारे में देखना है, कहीं साइक्लोन्स आ रहे हैं, मतलब आपके चक्रवात आ रहे हैं, हमें इंटरनेट इस्तेमाल करना है या हमें सैटेलाइट फ़ोन्स इस्तेमाल करने हैं। जैसे कई एरिया हैं जहां पर आपको मोबाइल टावर्स नहीं मिलते हैं, तो वहां आप किसका यूज़ करते हैं, आप सैटेलाइट्स का इस्तेमाल करते हैं। वहां उपग्रहों, सैटेलाइट फ़ोन्स का यूज़ किया जाता है और सैटेलाइट फ़ोन से सारी जानकारियाँ एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाई जाती हैं। जैसे नक्सल जो क्षेत्र है उसमें हर जगह मोबाइल टावर्स नहीं है, तो जो भी वहाँ पर अलग-अलग बटालियन घूमती है वो आ-, आपस में कांटेक्ट किसके थ्रू करती है, सैटेलाइट्स के फ़ोन्स के। तो वहाँ सैटेलाइट फ़ोन का काफ़ी दबदबा है। तो बेसिकली वो पर्पस हमारा कैसे फुलफिल हो रहा है आर्टिफिशियल सैटेलाइट से। तो होता यह है कि भाई एक कोई भी आर्टिफिशियल सैटेलाइट की अगर हमने बात कर ली, तो अब अगर हमने इसको space में भेजा है तो इसमें हमने कुछ ना कुछ तो लगाकर भेजा होगा, इसके अंदर अलग-अलग कंपोनेंट्स जो हैं भेजे गए होंगे। मतलब अगर कोई सैटेलाइट space में है, अगर कोई सैटेलाइट को हम कहाँ भेज रहे हैं, अंतरिक्ष में भेज रहे हैं, तो अंतरिक्ष में भेजने पर, space में भेजने पर हमारा ये सारे काम तो हो रहे हैं, ये तो कुछ ही काम लिखे हैं। अब जैसे मैंने लास्ट से चैप्टर में आपको जीपीएस बताया था, जीआईएस के बारे में बताया था, रिमोट सेंसिंग के बारे में बताया था, ये सारे चैप्टर्स हमने इसमें पढ़े हुए हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, ये अल्टीमेटली हमको इन्फॉर्मेशन गैदर करके देख रहे हैं, पूरी जानकारियां इकट्ठा करके हमारे तक पहुंचा रहे हैं। तो अब मान लिया जाए कोई सैटेलाइट भेजी गई है, तो ये सैटेलाइट केवल ऐसी कोई, एक कोई ऐसा तो नहीं होगा एक जस्ट हमने कोई एक बॉक्स बनाया, कोई बक्सा बनाया और उसको भेज दिया space में, ऐसा नहीं है। हमें ये सारी चीज़ें पता करनी है, तो हम इसमें क्या लगाएंगे, इसमें हम हो सकता है रडार लगा दें, हो सकता है इसमें हम लेडार लगा दें, हो सकता है हम इसमें कैमरा लगा दें, हो सकता है हम इसमें एक सेंसर लगा दें, इसमें हम इसको पावर देने के लिए फोटोवोल्टाइक सेल लगा दें, मतलब सूर्य से इसको ऊर्जा मिलती रहे। तो इसमें क्या है, इस तरह की चीज़ें हम लगा दें ताकि इसको ऊर्जा हमेशा बनती रहे। इसके अंदर हम बैटरी लगाकर भेज दें, इसके अंदर हम जो है रेडियोमेट्री का सेटअप कर दें, इसके अंदर हम ट्रांसड्यूसर्स को लगा दें जो एक प्रकार की ऊर्जा को दूसरे प्रकार की ऊर्जा में बदलते हैं। ऐसे अब सैटेलाइट केवल, जैसा कहा जा रहा है कि सैटेलाइट केवल खाली नहीं पहुंचा देंगे हम, हम सैटेलाइट में हमारा पर्पस पूरा करना है, हमारे सारे कार्य पूरे करने हैं, हमें ये सारी जानकारियां पता करनी है। तो ये सारे सेंसर्स जो हैं या ट्रांसड्यूसर्स जिनको कहा जाता है, ये वहां पर बनाए गए हैं। उसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें क्रिएट की जाती हैं ताकि वो सैटेलाइट वहाँ पर आसानी से घूम सके। उसका वजन होता है, उसके अंदर space होता है। जैसे हमने लास्ट सेशन में भी इंटरनेशनल space स्टेशन की बात की थी, तो उसमें भी मैंने आपको कई तरह की इंफॉर्मेशन बताई थी कि space में इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो अब देखिए, ये अगर सैटेलाइट है, ये सैटेलाइट कहाँ पर है, तो space में गई है। तो ये space में कैसे गई होगी? सबसे पहली चीज़ दिमाग में आएगी कि भाई ये सैटेलाइट को space कैसे भेजा गया होगा। तो आप बोलेंगे कि सर कोई ना कोई चीज़ से, अगर हमें यहाँ से कलकत्ता जाना है या हमें मद्रास जाना है तो हम बाय प्लेन जा सकते हैं, बाय रोड जा सकते हैं, बाय ट्रेन जा सकते हैं, यही तो हमारे पास रास्ते हैं। अब ये सैटेलाइट को हमको space में भेजना है तो इसको कैसे भेजा गया होगा? तो इसको भी तो किसी ना किसी चीज़ से भेजा गया होगा। इतनी सारी चीज़ें इसमें लगी हुई हैं, तो हम जिससे भेजते हैं उन्हीं को कहा जाता है लॉन्चिंग व्हीकल्स। उनको क्या कहा जाता है? लॉन्चिंग व्हीकल्स, जिसको कहा जाता है प्रक्षेपण यान। तो मतलब एक तो इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह भी हुई होगी कि इसको भेजने के लिए हमें क्या करना पड़ा होगा, लॉन्चिंग व्हीकल का इस्तेमाल करना होगा, मतलब प्रक्षेपण यान का इस्तेमाल करना होगा। अब ये प्रक्षेपण यान क्या होता है, तो जब आप रॉकेट लेते हैं, इस रॉकेट के ऊपर सैटेलाइट को बिठा देते हैं, तो इस पूरे सेटअप को कहा जाता है लॉन्चिंग व्हीकल। अगर कोई पूछे कि भाई केवल रॉकेट लिया जाए और रॉकेट को सीधे space में पहुंचा दिया जाए तो उसको क्या कहेंगे, तो उस चीज को कहा जाता है साउंडिंग रॉकेट।
उस चीज़ को क्या कहा जाता है? साउंडिंग रॉकेट कहा जाता है। लेकिन जहां पर हम बात क्या कर रहे हैं कि जहां पर आपका सैटेलाइट भी हो और सैटेलाइट के ऊपर मतलब आपका रॉकेट भी और रॉकेट के ऊपर सैटेलाइट को बिठा दिया जाए तो वो जो चीज़ भिजवाई जाती है तो उसको लॉन्चिंग व्हीकल कहा जाता है। तो ये पहुंचाने के लिए आपको किसका, प्रक्षेपण यान का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा और आपका रॉकेट्स का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब इन सारी चीज़ों के साथ साथ ये जो लॉन्चिंग व्हीकल्स हैं, ये प्रक्षेपण यान हैं, ये कैसे हवा से तो चलते नहीं होंगे, किसी ना किसी तरह का ईंधन भी इनको चाहिए होता होगा। तो इनके ईंधन के तौर पर इनके फ्यूल को भी हमको समझना होता होगा, इनके ईंधन में किस तरह का ईंधन इस्तेमाल किया जाए, सॉलिड फ्यूल यूज़ किया जाए, लिक्विड फ्यूल यूज़ किया जाए, या फिर क्रायोजेनिक फ्यूल यूज़ किया जाए, ये भी एक महत्वपूर्ण चीज़ होती है। तो ये जो जितने भी आपके इसके अंदर हम बात कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों को मिला जुला कर जो कहा जाता है, मतलब आप अगर कोई Space Technology पढ़ रहा है, कोई भी अंतरिक्ष यांत्रिकी को या अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी को पढ़ रहा है, तो उसको क्या पढ़ना होगा? तो जो मैंने अभी आपको बताया है वो पहले सबसे पहले पढ़ना होगा। क्या पढ़ना होगा तो ये देख लीजिए ध्यान से। तो यहाँ पर आपको space के अंदर ये जो चीज़ है, लॉन्चिंग व्हीकल हो गया, ईंधन हो गया जैसे, इसके अलावा ये जितनी भी चीज़ें हैं, एक सैटेलाइट की बात कर रहे हैं हम, इसके अलावा सैटेलाइट के ऊपर ये इतनी सारी चीज़ें दिख रही हैं, बैटरी है, रेडियोमेट्री है, ट्रांसड्यूसर्स हैं, कैमरा है, लिडार है, फोटोवोल्टाइक सेल है, इन्हीं सारी चीज़ों को बोला जाता है पेलोड। ये क्या है? पेलोड है। मतलब उस सैटेलाइट पर क्या लोड, क्या क्या लगाया गया है, उस चीज़ को पेलोड कहा जाता है। तो Space Technology में आपको पढ़ना क्या है, अगर कोई मोटे मोटे तरीके से पूछे तो आप उसको बताएंगे कि भाई Space Technology में हम सैटेलाइट्स को भेजने का काम करते हैं space में, और उससे हमारा काम हो जाता है इंफॉर्मेशन का। तो हम उसके लिए क्या करेंगे, एक सैटेलाइट यूज़ करेंगे। अब उस सैटेलाइट पर कैमरा लगा दिया, उस सैटेलाइट पर ट्रांसड्यूसर लगा दिया, उस सैटेलाइट पर सेंसर लगा दिया, तो वो जो चीज़ें हैं वो सारी की सारी चीज़ें क्या कहलाएंगी, वो सारी की सारी चीज़ें पेलोड कहलाएंगी। तो पेलोड अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि भाई पेलोड का मतलब क्या होता है, तो पेलोड आप बता देंगे कि भाई सैटेलाइट के जो अंग होते हैं, जो सैटेलाइट्स के सब पार्ट्स होते हैं, जो पुर्जे होते हैं, जिसके कारण सैटेलाइट हमें हमें जितना भी काम है वो कर कर प्रोवाइड कर रही है, वो जितनी इंफॉर्मेशन गैदर करना है वो कर कर दे रही है, रिमोट सेंसिंग सुदूर संक्षेपण जो कर रही है वो कैसे कर पा रही है, क्योंकि उसके पास पेलोड है। अब वो पेलोड इतने ऊपर कैसे गया, तो उसके लिए लॉन्चिंग व्हीकल। अब लॉन्चिंग व्हीकल क्या है, तो रॉकेट में जब आपने वो चीज़ को डाला और उसने ऊपर पहुंचा दिया तो वो बन गया आपका लॉन्चिंग व्हीकल। इसके अलावा इसमें क्या चीज़ होगी, ये कैसे ऊपर जा रहा है, तो इसमें फ्यूल यूज़ किया जा रहा है, सॉलिड फ्यूल ठोस ईंधन का इस्तेमाल किया जा रहा है, द्रव ईंधन का मतलब लिक्विड फ्यूल का यूज़ किया जा रहा है, और क्रायोजेनिक क्रायोजेनिक जो फ्यूल होता है वो बहुत ही कम टेम्परेचर होता है। मान लो 100 डिग्री, माइनस 100 डिग्री, 110 डिग्री तक आप जो है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को करते हो तो वो गैसेस हैं वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो क्रायोजेनिक इंजन्स भी आज हम यूज़ कर रहे हैं, जीएसएलवी हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी है उसके अंदर। बिल्कुल है, बिल्कुल ये टॉपिक है। देखो रडार का मतलब होता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, मतलब रेडियो सिग्नल को डिटेक्ट करना, उसकी रेंज को पता करना और सारी जगह कितने सिग्नल क्या आ रहे हैं वो बता दिया जाता है आपका रडार। ऐसे ही लिडार होता है, ये होता है लाइट डिटेक्शन रेंजिंग, इसमें जो प्रकाश होता है उसके हेल्प से जो है हम सारी इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं। मतलब ये सैटेलाइट को कैसे कोई इंफॉर्मेशन आ रही है तो वो तो किसी ना किसी वेव फॉर्म में ही आ रही है, तो उसको लिडार कह देते हैं। तो लिडार है light detection and ranging, radar हो जाएगा तो रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग के अंतर्गत आ जाता है। तो इतनी बात समझ में आ रही है आप लोगों को, क्या बात कर रहे हैं हम Space Technology के अंदर? कोई पूछेगा तो आप बता पाएंगे कि भाई Space Technology के अंदर क्या पढ़ते हैं, कितने एक मेजर मेजर कंपोनेंट्स होते हैं, उनको आंसर दे पाएंगे आप लोग? जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में। तो सीधे सीधे हमने क्या बात करी कि भाई हमारे पास दो तरह के, सबसे पहले हमने बात करी यहाँ पर, तो यहाँ पर हमने देखा कि भाई अंतरिक्ष के अंदर क्या है, तो भाई सूर्य है, सूर्य के साथ साथ ग्रह हैं और उपग्रह हैं। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं आपकी, इनमें उपग्रह दो प्रकार के हैं, एक नेचुरल सैटेलाइट और एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट। तो भाई आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स जो हैं वो क्या होती हैं, तो आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स वो होती हैं जो मानव के द्वारा निर्मित होती हैं, मैन मेड होती हैं, उस पर हमने बात करी। और उसके बाद हमने क्या देखा, तो भाई आपका यहाँ पर हमने जो बात करी थी वो यही करी कि भाई जो आपकी मैन मेड सैटेलाइट्स हैं वो कृत्रिम उपग्रह किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, वो उसके अंदर आपका सैटेलाइट्स तो है, उपग्रह तो है, साथ साथ उस उपग्रह पे लगने वाली चीजों को हमने क्या कह दिया, पेलोड कह दिया।
हम्म, साउंडिंग रॉकेट और लॉन्चिंग व्हीकल, ठीक है, समझा दे रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। पहले समझ लो कि भाई हमारा Space Technology के अंदर जब बात होगी तो Space Technology के अंदर क्या बात होगी, तो Space Technology अंतरिक्ष यांत्रिकी में एक तो हमारे सैटेलाइट्स की बात होगी, दूसरा हमारे फ्यूल्स की बात होगी, मतलब ईंधन की बात होगी, इसके अलावा आपका रॉकेट्स की बात होगी और रॉकेट्स के साथ साथ लॉन्चिंग व्हीकल्स की बात होगी। तो ये जो पेलोड होते हैं, इन पेलोड को मैंने आपको बता दिया कि भाई ये क्या है, कैमरा है, सेंसर है, इसी के अंदर आ जाएगा ट्रांसड्यूसर्स, ऐसी तमाम चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। अब देखिए हम बात क्या कर रहे हैं, रॉकेट्स, लॉन्चिंग व्हीकल्स, सैटेलाइट्स, ये सारी चीज़ें Space Technology में आती हैं। अब जो भी डाउट आ रहा है, अच्छा ठीक है। अब देखो कोई भी देश जो होता है ना, कोई भी विकसित देश होता है, डेवलप्ड कंट्री होती है, तो क्या है कि हमें सैटेलाइट तो भिजवानी है। अब सैटेलाइट्स को हमें space में भिजवाना है तो वो क्या होता है, सबसे पहले चेक किया जाता है। जैसे आप देखेंगे कि किसी ट्रेन को किसी रूट पर चलाना होता है, या फिर हमारी जैसे फर्स्ट ट्रेन भी चली थी तो मुंबई से थाने के बीच में उसको क्यों चलाया गया था, पहले टेस्टिंग की गई थी कि भाई ये ट्रेन ढंग से चल पा रही है कि नहीं, नहीं तो लोगों को बिठाया गया और बहुत बड़ा हादसा हो गया कि वो एक्सपेरिमेंट ही फेल हो गया। तो ऐसे ही क्या किया जाता है Space Technology में भी, कोई भी अगर आपको सैटेलाइट भेजनी है तो पहले रॉकेट को भेजकर देखा जाता है। तो जब रॉकेट अकेला जाए, रॉकेट निकले यहां से और space में चला जाए, तो उस चीज को कहा जाता है साउंडिंग रॉकेट, उसको बोलेंगे साउंडिंग रॉकेट। और जब उस रॉकेट के ऊपर सैटेलाइट को बिठा दिया जाए तो उस सैटेलाइट को बिछा, बिठाने के बाद उसको बोल दिया जाता है लॉन्चिंग व्हीकल। लॉन्चिंग व्हीकल का मतलब प्रक्षेपण यान। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सारी चीजें पढ़ेंगे। अभी तो ये मैं बता रहा हूं कि एक एक चीज देखो, हर जीएसएलवी क्या है, पीएसएलवी क्या है, एएसएलवी क्या था, एसएलवी क्या था, रोहिणी क्या थी हमारी, आर्यभट्ट क्या थी, नाइक अपाचे पे हमने कैसे एक्सपेरिमेंट किया था, ये इसी सारी चीजें इसमें पढ़नी है। अभी हमने Space Technology स्टार्ट किया, तो Space Technology में अगर आपसे पूछा जाए कि व्हाट इज Space Technology, तो Space Technology consist of several parts like satellites, payloads, fuels as well as uh, launching vehicles and the sounding rockets. Combinedly, uh, when we study about these components in a proper manner, That is known as the space technology. मतलब आपका अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी वो है जिसके अंदर हम उपग्रह के बारे में पढ़ें, प्रक्षेपण यान के बारे में पढ़ें, साउंडिंग रॉकेट के बारे में पढ़ें, पेलोड के बारे में पढ़ें, ईंधनों के बारे में पढ़ें। तो इसको एक तरीके से क्या कह दिया जाता है, इसको कह दिया जाता है अंतरिक्ष यांत्रिकी। अब हर चीज़ को हमें डिटेल में पढ़ना है कि भाई सैटेलाइट्स के अंदर ये किस तरीके की चीज़ें होती हैं, इंडिया ने कैसे इस चीज़ पर काम करना चालू किया। हमारे space के अंदर आज एक डिपार्टमेंट है जिसको डिपार्टमेंट ऑफ space कहा जाता है, जो कि 1972 में बना। तो क्या उससे 1972 से पहले हमारे space प्रोग्राम किसके अंदर आते थे? तो भाई हमारे अंदर जो space प्रोग्राम थे वो हमारा परमाणु विभाग हुआ करता था, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी उसके अंदर आते थे। ये दो विभाग भारत के अंदर ऐसे हैं जो सीधे सीधे प्रधानमंत्री के अंतर्गत आते हैं। तो ये सारी चीजें समझेंगे हम। अभी हमने सिर्फ बेसिक समझा है कि आपसे कोई पूछ ले कि भाई Space Technology क्या होती है, तो आप उसको बता देंगे कि भाई ये सारी चीजों को जब एक साथ पढ़ा जाता है तो उसको बोल दिया जाता है Space Technology, वो होगी Space Technology. यहां तक चीजें क्लियर हुई या नहीं हुई बताइए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई मून जो है हमारा, चंद्रमा जो है हमारा, वो क्या है, एक प्राकृतिक उपग्रह है, मतलब एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट है। ऐसे ही हमने क्या, ये प्राकृतिक मतलब नेचुरल सैटेलाइट है। ऐसे ही हमने बहुत सारे क्या बना दिए, हमने अपने हिसाब से अलग-अलग सैटेलाइट्स को यहाँ पे फॉर्म किया, जिसको क्या कहा जाता है, उनको कहा जाता है आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स। तो ये जो है आपका सन है, तो space के अंदर ये सारी चीज़ें आ गई, प्लैनेट्स आ गए। इन प्लैनेट्स के अराउंड जैसे ये अर्थ है, अर्थ के आसपास आपको मून दिख रहा है, तो ये सारी चीज़ें नेचुरली हैं, ये हमने नहीं बनाई हैं। ये जितनी भी चीज़ें हैं, जितने उपग्रह दिख रहे हैं, ये आपको प्राकृतिक तौर पर space में देखने मिलते हैं, अंतरिक्ष में देखने मिलते हैं। लेकिन हम जो बना रहे हैं वो क्या बना रहे हैं, हम ऐसी सैटेलाइट्स को बना दे रहे हैं जो कि हमारे द्वारा बनाई गई है, ये मैन मेड है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मैन मेड सैटेलाइट्स की। तो ये जो है ये होगा Space Technology का। और मैंने आपको पहली क्लास से यही बताया कि भाई टेक्नोलॉजी का मतलब क्या, टेक्नोलॉजी का मतलब कि जो आपका पास्ट का साइंस है दैट्स बिकम फ्यूचर टेक्नोलॉजी। तो हम जो भी यूज कर रहे हैं ये टेक्नोलॉजी, ये हमें कैसे पता है? ये टेक्नोलॉजी को हम इसलिए यूज कर पा रहे हैं क्योंकि हमने इसका साइंस पढ़ चुके हैं। तो जो अतीत का विज्ञान होता है वही वर्तमान की प्रौद्योगिकी बनती है, यही इसी कॉन्सेप्ट पे बात हो रही है। तो अगर हम Space Technology पढ़ पा रहे हैं तो हमें पहले पता है कि भाई कितने प्लैनेट्स होते हैं, ग्रेविटी कितनी होती है, एस्केप वेलोसिटी का क्या मतलब होता है, पलायन वेग का क्या मतलब होगा। अगर हमें कोई चीज़ ऊपर भेजनी होगी तो हमें 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड की, प्रति सेकंड की रफ्तार से जो है ज़्यादा तेज़ी से भेजनी होगी, तब जाकर वो space में पहुंच पाएगी। space में टिकने के लिए कौन सा बल चाहिए, तो हमको सेंट्रिपेटल फोर्स भी पता है, ग्रेविटेशन के बारे में हम पढ़ चुके हैं, केपलर के लॉ पढ़ चुके हैं। तो ये सारी चीज़ें हम कहाँ पढ़ते हैं, साइंस में पढ़ते हैं। अब उन साइंस की चीज़ों को जब हमने इस्तेमाल किया तो जो पास्ट साइंस था वो बन गया क्या, वो बन गया फ्यूचर टेक्नोलॉजी या प्रेजेंट टेक्नोलॉजी। तो उसके आधार पर हम ये सारी चीज़ें बात कर रहे हैं। तो इसके कंपोनेंट समझ लिए हमने कि भाई अगर हम Space Technology पढ़ेंगे तो वहाँ सैटेलाइट भी पढ़ेंगे, वहाँ पेलोड्स की बात करेंगे, वहाँ पर फ्यूल्स की बात करेंगे, वहाँ पर लॉन्चिंग व्हीकल्स की बात करेंगे, वहाँ साउंडिंग रॉकेट्स की बात करेंगे। ये सारी चीज़ों पर हमारी बात होगी। तो इन चीज़ों को कंबाइनली जब पढ़ा जाएगा तो वो कौन सा सब्जेक्ट कहलाएगा, वो कहलाएगा Space Technology. तो Space Technology में सबसे मेन चीज़ जो है वो है सैटेलाइट्स। तो ये सैटेलाइट्स कहाँ होती हैं, हमारे घरों में नहीं होती हैं, ये space में होती हैं, इसलिए ये Space Technology का काम है। लेकिन हमारे घरों में बहुत सारी चीजें जो हो रही हैं वो इसकी मदद से हो रही हैं, इसलिए इसको कहा जाता है। तो ये जो है ध्यान से देखेंगे, आ, क्या क्वेश्चन है, थोड़ा सा क्लियर लिखो, मुझे समझने नहीं आ रहा है क्या पूछना चाह रहे हो आप लोग। तो देखिए यहां तक बात जो है पास्ट साइंस और फ्यूचर टेक्नोलॉजी की बात हो गई। अब देखिए इसमें आगे अगर हम बात करें तो मैंने आपको क्या बताया कि भाई इसके अंदर एक मेन चीज होती है जिसको क्या कहा जाता है, जिसको कहा जाता है पेलोड। अब सैटेलाइट के अंदर जो कंपोनेंट्स होते हैं, मतलब किसी उपग्रह के अंतर्गत पाए जाने वाले पदार्थों को आप क्या बोल देते हैं, उनको बोल देते हैं पेलोड। अब यही तो सबसे ज्यादा काम करते हैं। अब सैटेलाइट तो एक क्या है, एक सेटअप है। इस सैटेलाइट का काम तब तक अधूरा है जब तक इसमें जो भी चीजें लगी हुई हैं। अब ये जो कैमरा है, ये कैमरा आपको क्या करके देगा, सारी इंफॉर्मेशन पिक्टोरियल फॉर्म में दे देगा। यहाँ की पिक्चर्स निकालेगा कि भाई ऊपर से अंटार्कटिका ऐसा दिखता है, यहाँ पर इंडियन ओशन में इस तरीके के चेंज आ रहे हैं। तो वो सारी चीज़ें आपको कौन प्रदान करेगा, तो वो कैमरा ला कर देगा। इसके अलावा इसी में ये सारी चीज़ें अटैच की जाती हैं। इसके अंदर एस बैंड एंटीनाज वगैरह होते हैं जो सिग्नल्स को चेक करते हैं, जीपीएस एंटीना होते हैं, बसेस होती हैं। इसके अलावा सेंसर्स इसमें लगे होते हैं, ट्रांसड्यूसर्स लगे होते हैं। तो ये सारा पूरा का पूरा सेटअप आप क्या कह देंगे कि इसी को पेलोड कहा जाता है। और पेलोड हमारा जो है डिजायर्ड वर्क करके प्रोवाइड करता है। डिजायर्ड वर्क मतलब हमारे जिस तरह की इंफॉर्मेशन हमें गैदर करनी है, हमें मौसम की जानकारी लेनी है, हमें जो है किसी प्राकृतिक आपदा के बारे में पता चलना है, कहीं पर ज्वालामुखी का उद्गार हुआ है, कहीं पर वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है, कहीं सुनामी आ रही है, इन सारी चीज़ों के बारे में भी आपको सैटेलाइट से बहुत जल्दी इंफॉर्मेशन पता चल जाती हैं। किस तरीके से जो है आपका कहाँ पर हाई प्रेशर जोन बन रहा है, कहाँ पे लो प्रेशर जोन बन रहा है, उच्च दबाव क्षेत्र, निम्न दबाव क्षेत्र, इन सारी चीज़ों के बारे में भी जानकारी हमें किससे मिलती है, तो सैटेलाइट्स के थ्रू मिलती रहती है। तो ये भी इसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब जैसे मैंने बताया था कि आपको जो रॉकेट्स हैं, इन रॉकेट्स को अकेले भेज दिया जाए, मतलब space में टेस्टिंग के लिए केवल रॉकेट भेजा जाए, कोई भी इसके अंदर सैटेलाइट्स को ना बिठाया जाए, तो इस तरह की चीज़ों को क्या कहा जाता है, इसी को कहते हैं साउंडिंग रॉकेट। तो ये क्या है आपका, साउंडिंग रॉकेट है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो भाई क्या होते हैं, लॉन्च व्हीकल्स होते हैं। इन लॉन्च व्हीकल्स के ऊपर आप क्या कर देते हैं, तो इनके ऊपर आप जो है बिठाते हैं किसको, सैटेलाइट्स को। मतलब सैटेलाइट्स किसके ऊपर जाएं, रॉकेट्स के ऊपर जाएं, और इनके अंदर हम क्या यूज़ करें, हम अलग-अलग तरह का फ्यूल यूज़ करें। अब देखा जाए तो अभी हम लोगों की जो, अम, एकदम बेस्ट टेक्नोलॉजी है वो है जीएसएलवी और जीएसएलवी, ये एम के थर्ड और जीएसएलवी, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है आपकी। तो ये जो दोनों टेक्नोलॉजी हैं ये यूज़ करती हैं क्रायोजेनिक इंजन्स को। क्रायोजेनिक इंजन्स क्या होता है, तो मैंने आपको बताया क्रायोजेनिक का मतलब होता है कि आपका जो ऑक्सीजन ले लें, ओ टू ले लें, हाइड्रोजन ले लें, इनको क्या किया जाता है, जब माइनस एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस तक इनका टेम्परेचर दिया जाता है तो ये गैस है, ये किस में बदल जाती है, लिक्विड की तरह। तो ये बहुत ही कम टेम्परेचर पर जब इनको कन्वर्ट किया जाता है तो ये लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती हैं और एक फ्यूल की तरह काम करती हैं। तो हमारा जो जीएसएलवी है और, अ, जीएसएलवी एम के थर्ड है, इसमें क्रायोजेनिक इंजन यूज़ किया जाता है। पीएसएलवी में सॉलिड फ्यूल और लिक्विड का कॉम्पोजिशन, इनमें दोनों ही इस्तेमाल किया जाता है, और ये दोनों जो थे ये ठोस ईंधन पर काम करते थे। तो हमारे, अ, इंडिया में जो लॉन्च व्हीकल्स हैं वो S L V थ-, अ, एस एल वी से हमने शुरुआत करी थी। एस एल वी के दो प्रोजेक्ट थे वो जो फेल हो गए थे, एस एल वी थर्ड हमारा सक्सेस हुआ था। फिर हमने ए एस एल वी से भेजा, ए एस एल वी के बाद जो है हमने पी एस एल वी का इस्तेमाल किया, और पी एस एल वी जो है इसको कहा जाता है, ये जो है पूरा इसरो के लिए, इसरो सबसे ज़्यादा जो प्रोजेक्ट्स भेजता है पीएसएलवी से भेजता है, जो सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक है हमारे लिए। आज इंडिया सबसे ज़्यादा दूसरे देशों की भी उपग्रहों को ऊपर तक पहुंचा रहा है, वो किसकी मदद से पहुंचा पा रहा है, पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये है ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये जियो सिंक्रोनाइज सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और जीएस सिंक्रोनाइज मैक थर्ड का इस्तेमाल हम लोग कर रहे हैं। तो ये जो है लॉन्चिंग व्हीकल भी Space Technology के अंदर आ जाता है। तो देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने जीएसएलवी आपको पढ़ा दिया यहाँ पे, यहाँ पर हमने जस्ट बात करी है कि भाई जीएसएलवी के अंदर आता क्या है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए हम एकदम बेसिक से स्टार्ट किया है हमने कि भाई क्या लॉन्चिंग, मतलब रो-, साउंडिंग रॉकेट्स क्या होते हैं, क्या लॉन्चिंग व्हीकल्स होते हैं। तो ये एटलीस्ट हमारे दिमाग में क्लैरिटी रहे कि एग्जाम से पूछा जाए तो आप बता पाएँ वहाँ पे ये चीज़ क्या है। तो अगर आपसे कोई चीज़ पूछे कि व्हाट इज Space Technology, तो वहाँ क्या आंसर होगा आपका कि Space Technology is the technology for use in travel और activities beyond earth atmosphere for purpose such as space flight और space एक्सप्लोरेशन।
अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी अंतरिक्ष उड़ान या अंतरिक्ष अन्वेषण जैसे उद्देश्यों के लिए यात्रा और पृथ्वी के वायुमंडल से परे गतिविधियों के उपयोग के लिए प्रौद्योगिकी है कि हम बाहर की इंफॉर्मेशन पता कर सकें जो एटमॉस्फेयर के बाहर जो चीजें हो रही हैं उसकी बात कर रहे हैं हम। इसके अलावा space technology includes space vehicles such as spacecraft, इसके अंदर स्पेसक्राफ्ट आ जाते हैं, सैटेलाइट्स आ जाते हैं, स्पेस स्टेशंस आ जाते हैं, ऑर्बिटल लॉन्च व्हीकल्स आ जाते हैं, deep space communication, in space propulsion and a wide variety of other technologies including super infrastructure equipment and procedures. तो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में अंतरिक्ष यान जैसे अंतरिक्ष यान, उपग्रह, अंतरिक्ष स्टेशन, कक्षीय प्रक्षेपण यान शामिल हैं और गहरे अंतरिक्ष संचार जो कि कम्युनिकेशन है, अंतरिक्ष में प्रणोदन और समर्थन बुनियादी ढांचे के उपकरण और प्रक्रियाओं सहित अन्य तकनीकों का एक विस्तृत विविधता का अध्ययन है। बिल्कुल सारे लेक्चर्स की पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां मिल जाएगी आपको। तो ये जो है हमारी एक बेसिक डेफिनेशन है, इसको भी आप वहां पर बता सकते हैं। लेकिन जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, बुकिश लैंग्वेज पढ़ना बहुत अच्छी बात होती है। नोट्स मेरे से कई बच्चे कह रहे थे कि सर जो भी टॉपिक्स पढ़ाएं उसके नोट्स जो है फॉर्मेट में, देखो नोट्स मैं प्रोवाइड कर दूंगा, उसमें कोई चीज़ नहीं है। लेकिन क्या होता है कि आप जब बुकिश लैंग्वेज पढ़ते हो तो वो ज़्यादा टाइम तक दिमाग में नहीं रहती हैं। ये चीज़ें मैं इसलिए इंक्लूड कर रहा हूँ कि ये चीज़ आप नोट्स बनाने के लिए कर सकते हो, लेकिन जब आप समझ लोगे तो आप खुद से भी लिख सकते हो, तो खुद से लिखने का ज़्यादा ट्राई करो, नोट्स तो मैं प्रोवाइड करूँगा ही। तो ये थोड़ा सा फोकस आपका रहेगा तो आपका जो है कॉन्फिडेंस, कोई भी टॉपिक आप सीख पाओगे। नहीं तो क्या होगा, बुक उठाई तो आपने उसको समझ लिया और जब बुक जो है थोड़े दिन नहीं पढ़ी तो भूल गए, तो आप कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर करो। टेलीग्राम ग्रुप जो है आप सर्च करेंगे, या ये टेलीग्राम ग्रुप है एम ट्वेंटी सेवन, यहाँ से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। हर क्लास में बता देता हूँ, वैसे जो नए स्टूडेंट्स हैं वहाँ से कर लेंगे। इसके अलावा सैटेलाइट्स पूछ लिया जाए आपसे क्या है, उपग्रह पूछ लिया जाए क्या है, तो इसका भी हम थोड़ा सा डेफिनेशन देख लेते हैं कि भाई क्या पूछा जाता है। तो an object orbiting around the sun, जो किसके अराउंड घूमे, सन के अराउंड घूमे, अर्थ के अराउंड घूमे, और any other colossal body is known as satellites. मतलब सूर्य, पृथ्वी या किसी अन्य विशाल पिंड के चारों ओर परिक्रमा करने वाली वस्तु को उपग्रह के रूप में जाना जाता है, तो हम उसको क्या कह देंगे, उपग्रह कह देंगे। There are two major types of categorization when it's comes when it's comes down to satellites, one is natural and other is man made. ये हम बता ही चुका हूं मैं। जब उपग्रहों की बात आती है तो दो प्रमुख प्रकार के वर्गीकरण होते हैं, एक प्राकृतिक और दूसरा मानव निर्मित। तो अगर हम बात करें, आपसे कोई पूछ ले कि भाई जो आर्यभट्ट था वो आर्यभट्ट नेचुरल सैटेलाइट है या आपकी आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, तो आप कहेंगे केवल मून ही एक ऐसी चीज है, चंद्रमा ही एकमात्र ऐसी चीज है जो हमारा क्या है, प्राकृतिक उपग्रह है। बाकी सारे जितने भी हैं, अगर कोई इनसेट बी की बात कर रहा है, इसके अलावा रोहिणी की बात कर रहा है, या फिर आपका आर्यभट्ट की बात कर रहा है। जितनी भी सैटेलाइट्स हैं, हमने मंगलयान भेज दिया, चंद्रयान भेज दिया, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ये क्या हैं, हमारे लिए एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स के तौर पे काम कर रही हैं, इंफॉर्मेशंस वहाँ से गैदर करके दे रही हैं। अब सैटेलाइट्स में भी कुछ अलग-अलग तरह की सैटेलाइट्स होती हैं, जैसे satellite on the basis of application, जैसे हम यूज़ करते हैं जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स। अब जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स का मतलब होता है आपका, मतलब जियो का मतलब अर्थ होता है, स्टेशनरी का मतलब अर्थ के साथ हमेशा स्टेशनरी बने रहे। तो इसको मैंने आपको पहले भी बताया था कि जैसे कि आप अर्थ पर यहाँ हो तो हो सकता है कुछ देर बाद आप यहाँ पर हो जाओगे, क्योंकि पृथ्वी तो घूम रही है, रोटेशन भी कर रही है, रेवोल्यूशन भी कर रही है। तो ये जो है आपका, आप इस पोजीशन पे थे, इस पोजीशन से आप इस पोजीशन पे आ गए। तो मान लिया जाए हमने यहाँ कोई सैटेलाइट लगाई हुई है जो आपको आप ही की जगह की सारी इंफॉर्मेशन दे रही है, या कोई टीवी चैनल आप देखते हैं तो टीवी चैनल्स के लिए भी आपने देखा होगा जो सेट टॉप बॉक्स होता है उसका एक एंटीना लगा होता है, उस एंटीने का भी एक प्रॉपरली जो है उसको फिक्स किया जाता है, जब पूरे सिग्नल्स प्रॉपर मिल रहे होते हैं तभी काम होता है। अब पृथ्वी घूम रही है तो मान लो कि वो एंटीना बहुत अच्छे से लगा हुआ है, तो पृथ्वी तो कुछ दूर घूम के जो है एंगल चेंज हो गया, तो फिर कैसे काम होगा। तो सैटेलाइट को भी ऐसा बनाया जाता है कि वो अर्थ के साथ धीरे धीरे जितना अर्थ ने रोटेशन किया है, जितना अर्थ ने रेवोल्यूशन किया है, उतना ही वो भी करे, मतलब वो भी अर्थ के साथ स्पीड को मैच करे और वो भी मूव करते रहे। तो वो होती स्टेशनरी नहीं है, वो घूमती वो भी है, लेकिन अर्थ भी घूमती है, तो अर्थ के साथ जो स्टेशनरी हो जाती है उसको हम बोल देते हैं जियो स्टेशनरी। तो ये जो है पृथ्वी के साथ एक तरीके से स्थित तरीके की सैटेलाइट्स होती है। इनका हम व्यवस्था कहाँ यूज करते हैं, संचार में। इनसेट सीरीज जो है Indian satellite, G sat series, EDUSAT, HAMSAT, ये सारी चीजें किसमें आ जाती हैं, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स में। इसके अलावा एक होती है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स। अब ये पृथ्वी के बारे में सारी जानकारियां लेती है, जैसे IRS series, Cartosat series, resource sat, ocean sat, समुद्र के बारे में पता करती है, रिसेट एंड रिसेंटली इन्वेजन एस्ट्रोसेट, ये एस्ट्रोनॉमी रिलेटेड इंफॉर्मेशंस गैदर करके देती है। इसके अलावा नेविगेशन सैटेलाइट्स होती हैं जो आपको किसी भी जगह की, जैसे जीपीएस यूज करते हैं, गगन यूज करते हैं, आईआरएनएस जिसको नाविक आज कहा जाता है, तो ये आईआरएनएसएस और नाविक, ये मैंने अभी लास्ट सेशन में आपको इससे पहले जो जीपीएस का सेशन हुआ था वहां पे ये मैंने बताया था, तो मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में इसके फुल फॉर्म बताइए। इसके अलावा स्पेस मिशन की बात करें तो ये मॉम जो था मंगलयान को कहा गया था, गगनयान, चंद्रयान, ये स्पेस मिशन हैं। छोटी सैटेलाइट्स में जैसे जुगनू है, इसको नैनो सैटेलाइट्स कहा जाता है। तो ये कुछ छोटे सैटेलाइट्स के नाम हो गए। तो हम Space Technology पढ़ रहे हैं तो Space Technology में हमें सैटेलाइट्स के बारे में भी पढ़ना हो जाता है। तो हमारा Space Technology, फिर से मैं वही बात करेंगे हम कि Space Technology जो हमने पढ़ ली, एकदम बेसिक से बात करिए आज Space Technology में, इसमें एक एक चीज आगे चलकर मैं पढ़ाऊंगा। तो Space Technology में हमारी सबसे पहली बात हो जाती है सैटेलाइट से।
सैटेलाइट के साथ ही क्या आ जाता है, पेलोड आ जाता है। पेलोड के साथ आ जाता है आपका फ्यूल, जिसको आप क्या कह रहे हैं, ईंधन कह रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें इसी के अंदर क्या आ गया, तो इसी में लॉन्चिंग व्हीकल्स भी आ गए, साउंडिंग रॉकेट्स। तो ये पूरी चीज़ें आप किसके अंदर पढ़ते हैं, Space Technology या फिर अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में। अब देखिए, ये तो इतनी बात हो गई हमारी किसकी, Space Technology या अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की, इसके जो है पृष्ठभूमि की, कि कैसे ये Space Technology आज इंडिया में काम कर रही है, इसके लिए कौन सी संस्था जिम्मेदार होती है, कौन से इंस्टीट्यूट की बात की जाती है। तो देखा जाए तो जब 1947 में इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ, 1947 में भारत आज़ाद हुआ, तो हमारे लिए space प्रोग्राम कोई भी मायने नहीं रखता था, क्योंकि जो भारत आज़ाद हुआ था ब्रिटिश उपनिवेश से, तो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा क्या थी, भुखमरी थी, बहुत ज़्यादा गरीबी थी, मतलब हंगर इंडेक्स काफ़ी हाई था हमारा, बहुत सारे फेमाइंस आ चुके थे, कई बार सूखा पड़ चुका था, लोग कुपोषण के शिकार थे, बहुत ज़्यादा पॉवर्टी थी, लिटरेसी बिल्कुल ज़ीरो थी। तो हमने space प्रोग्राम के बारे में नहीं सोचा। लेकिन उस समय यूएसए, यूएसएसआर काफ़ी ज़्यादा जो है एक्टिवली इस space प्रोग्राम पे काम कर रहे थे। इसी कड़ी में देखने मिलता है कि हमारे space प्रोग्राम के जो जनक थे विक्रम साराभाई, विक्रम साराभाई कई बार ये जो थे, इनके बाद विक्रम साराभाई और सतीश धवन, ये दो बहुत महत्वपूर्ण लोग हैं हमारे space प्रोग्राम के लिए। तो जब 1947 में इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तो हमारे दूसरे मुद्दे थे, हम लोग कम्युनल लड़ाइयाँ लड़ रहे थे, हम सांप्रदायिक भारत में दंगे हो रहे थे, नाव खाली में आपका लाहौर, अमृतसर, ये पूरा लहू लुहान था। तो हमारे यहाँ तो एक डेढ़ साल तो इन दंगों को सेटल करने में ही जो है निकल गया था, क्योंकि भारत का जो बंटवारा हुआ था वो बहुत ही खट्टे तौर पर हुआ था, बहुत बेटर एक्सपीरियंस के तौर पर हुआ था। यहाँ पे पाकिस्तान बनना और भारत का बनना, जो कि धर्म के आधार पर दो देशों का निर्माण हुआ था, तो बहुत ही ज़्यादा ये चीज़ें चलती रहीं। तो हमारा उस समय इन चीज़ों पर ध्यान ही नहीं था। पहले तो भारत के अंदर जो सांप्रदायिक दंगे हो रहे हैं, कम्युनल राइट्स हो रहे हैं, उनको रोकना था। तो नेहरू जी की जो कैबिनेट थी उस समय उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं था, लेकिन विक्रम साराभाई जब से space प्रोग्राम, इनकी एक लेबोरेटरी थी जो कि आपका अहमदाबाद में हुआ करती थी। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें भी करी हैं। मैंने अचीवमेंट्स ऑफ साइंटिस्ट का भी एक लेक्चर लिया हुआ है जिसमें भारत के जितने प्रमुख प्रमुख वैज्ञानिक हैं उनकी क्या अचीवमेंट्स हैं उनको भी पढ़ाया हुआ है। तो ये जो है इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है Science and Technology की, आप चैनल पे जाएंगे प्लेलिस्ट में देखेंगे। तो इससे पहले मैं 11 लेक्चर्स पढ़ा चुका हूं, तो उनको भी ज़रूर देख लीजिएगा जो पहली बार ये लेक्चर्स देख रहे हैं, तो आपको इनका थोड़ा थोड़ा बैकग्राउंड पता चलेगा कि विक्रम साराभाई क्या थे। तो देखिए, विक्रम साराभाई ने कई बार कन्विंस किया था प्रधानमंत्री जो उस समय थे हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू कई बार उनसे कन्विंस तो होते थे क्योंकि उनका जो विचारधारा थी वो थोड़ी सी जो है विदेश नीतियों में काफ़ी एक्टिव थे, विदेशों में भी जो चीज़ें गतिविधियां हो रही थी उसको भी देखते थे, लेकिन वो समाजवादी नेता भी थे, सोशलिस्ट नेता भी थे, थे लोगों के लिए उनको लगता था कि भाई हमने space प्रोग्राम के लिए पैसा ज़्यादा खर्च किया तो भाई लोगों की तो दूसरी समस्या है। और उस समय बहुत ज़्यादा आलोचक भी हुआ करते थे, हर सरकार के कोई ना कोई आलोचक रहते हैं। तो ये बेसिकली उस समय भी उनके पास ये एक तरीके की मतलब डिलेमा था, उनकी मंशा थी कि भाई चालू किया जाए, लेकिन इसको धीरे धीरे टाला जा रहा था कि थोड़ा सा भारत को और विकास करने दिया जाए, फिर हम इस space प्रोग्राम को स्टार्ट करेंगे। तो फिर जो है विक्रम साराभाई के बहुत ही ज़्यादा उस पर कहने के बाद जो है जब हम 1962 में चाइना के साथ हमारा एक वॉर हुआ था, इस चीन युद्ध में चीन ने कई तरह की जो है ट्रीटी साइन की हुई थी, लेकिन डोकलाम वाला क्षेत्र, जो गलवान वाला क्षेत्र, लद्दाख वाला क्षेत्र, इस पर काफ़ी कब्जा हो गया था। अक्साई चीन वाला जो मुद्दा था उस समय हुआ था। तो उस समय भारत जो है केवल अपने दूसरे क्षेत्रों पर ज़्यादा ध्यान दे रहा था, डिफेंस के क्षेत्र पर, हमारे रक्षा विभाग पर। हम लोगों का ये था कि भाई भारत जो है एक अंतर्राष्ट्रीय देश के तौर पर काम कर रहा है और हमारी अंतर्राष्ट्रीय जो एक तरीके की पॉलिसीज़ हैं वो बहुत अच्छी हैं, सबको हम लेकर चल रहे हैं। हिंदी चीनी भाई भाई का आंदोलन जो है नारा दिया गया था उस समय, तो काफ़ी जो है एक बैकफुट पे ला दिया था हमें इंडिया सीनो वॉर ने। तो चाइना के साथ जो वॉर हुआ उसके बाद जो है थोड़ी विचारधारा हमारे यहाँ बदलना चालू हुई। उसमें जो है विक्रम साराभाई ने भी काफ़ी ज़्यादा जोर दिया कि भाई हम ऐसी कोई चीज़ बनाएं, ऐसे लोगों का कोई समूह बनाएं जो कि इस चीज़ के लिए डेडिकेटेड रहे और हम space प्रोग्राम में भी आगे बढ़ें जिससे हम भारत की गरीबी को भी मिटा सकते हैं। तो उनके प्रयास के बाद उन्नीस सौ बासठ में एक कमेटी बनाई गई थी जिसको कहा जाता था इंस्कोस्पार। तो ये जो इनकोस्पार था, इसको समझ लीजिए, जो इंस्कोस्पार था इसका नाम था क्या, ये कमेटी थी। ये कमेटी क्या है, तो इंडियन space, ये क्या था, इंडियन इंडियन नेशनल space था, Indian National Space Commission for Space Research. तो यहां पर हमने क्या किया, एक इंडियन नेशनल कमीशन बनाई, किसके लिए, space रिसर्च के लिए। मतलब इसको इंस्कोस्पार नाम दिया गया और इसमें बहुत सारे लोगों को जोड़ा गया। तो विक्रम साराभाई ने देश के अंदर जो अलग-अलग जगह के लोग थे, जिनको अलग-अलग फील्ड्स का नॉलेज था, उसके नाम पर ये इंस्कोस्पार नाम की एक कमेटी बनाई, जिन्होंने सोचा कि भाई आगे चलकर हम जो हैं भारत के space प्रोग्राम को भी आगे बढ़ाएंगे। तो इनके अंदर बताया गया, इनको उस समय रखा गया था डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी जो परमाणु ऊर्जा विभाग होता था उसमें रखा गया था। ये कमेटी के तौर पर बनाई गई थी जिसमें अलग-अलग क्षेत्र के लोगों को शामिल किया गया था विक्रम साराभाई के द्वारा। फिर बाद में हमारे दो प्रधानमंत्री बदल गए। नेहरू जी की 1964 में मृत्यु हुई, उसके बाद गुलजारी लाल नंदा हमारे भारत के प्रधानमंत्री बने। कुछ दिनों बाद लाल बहादुर शास्त्री जी को बनाया गया, उन्होंने भी space प्रोग्राम पर काफी सोचना चालू किया, लेकिन फिर एक और युद्ध हो गया, पाकिस्तान ने हमारे साथ युद्ध कर लिया 1965 में, तो 1965 के युद्ध में हम गए। इसके अलावा हमारे भारत के अंदर फूड सिक्योरिटी की जो समस्या थी, खाद्य सुरक्षा जो थी, उस पर भी संकट आया, तो हमने जय जवान जय किसान का नारा उस समय दिया। और फिर ताशकंद में जो है लाल बहादुर शास्त्री जी गए, वहां पे उनकी मृत्यु हुई। फिर इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री बनी। इंदिरा गांधी के समय बताया जाता है 15 अगस्त 1969 को इसरो बना। इसको एक अलग से इंस्टीट्यूट बनाया गया, एक संस्था बनाई गई जिसका नाम था इंडियन space रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ये कब बनाई गई थी? 15 अगस्त को। तो पहले जो है इसको स्पार बनाया गया था 1962 में। 1969 के बाद इसरो का फॉर्मेशन हुआ। इसके बाद 1972 में, 1972 में बताया जाता है कि क्या हुआ, तो आपका डिपार्टमेंट ऑफ space बनाया गया। पहले ये किसके अंदर आता था? परमाणु विभाग के अंदर आता था। फिर 1972 में एक अलग से विभाग बनाया गया जिसको क्या कहा गया? डिपार्टमेंट ऑफ space. ये डिपार्टमेंट ऑफ space जो था, अंतरिक्ष विभाग अलग से बनाया गया और उसके अंदर इसरो को रखा गया। आज भी भारत के अंदर जो परमाणु विभाग है और जो space डिपार्टमेंट है, ये दोनों दोनों डायरेक्टली किसको रिपोर्ट करते हैं? तो ये डायरेक्टली रिपोर्ट करते हैं भारत के प्रधानमंत्री को। तो ये जो है थोड़ी सी हमने एकदम बेसिक बेसिक बैकग्राउंड को देखा है। इसके अलावा मेरी अभी एक और क्लास है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे पीडीएस सिस्टम के बारे में, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पर हमारी बात हो रही थी, सार्वजनिक जो वितरण प्रणाली होती है जिसमें राशन प्रदान किया जाता है। भारत की एक समस्या भुखमरी भी रही शुरू से, तो उसके ऊपर भी हम जो है 3 बजे से बात करेंगे। तो इसके ऊपर जो यहाँ तक बात की है, इसरो को हमने बना दिया है। अब इसरो ने कैसे कैसे काम किया, इन लोगों ने क्या क्या बीच में चीज़ें करी, लॉन्च व्हीकल्स क्या था, रोहिणी क्या था, आर्यभट्ट क्या था, एएसएलवी का कैसे डेवलपमेंट हुआ, हमने मंगलयान में कौन सी टेक्नोलॉजी को यूज़ किया, नाइक अपाचे क्या था, थुम्बा इक्वेटोरियल सेंटर क्या है, सतीश धवन स्पेस सेंटर क्या है, विक्रम साराभाई के बाद सतीश धवन ने कैसे चीज़ें समझाई, संभाली, साउंडिंग रॉकेट्स इंडिया ने कैसे यूज़ किया, हमें यूएसए और यूएसएसआर का कहाँ पर सपोर्ट हुआ, कहाँ वो पीछे हट गए, ये सारी चीज़ों को हम लोग नेक्स्ट जो इसका पार्ट होगा उसमें कवर करेंगे और आगे इसरो को लेकर जाएंगे। तो आज आपको थोड़ा थोड़ा समझने आया होगा कि भाई Space Technology क्या होती है। तो ये यहाँ पर मैंने डिफाइन करी है, इस लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। कोई डाउट्स होंगे तो इसमें आप जो है मेल पर मुझे भेज सकते हैं, उसका आंसर मैं आपको दे दूंगा। इसके अलावा तीन बजे अभी थोड़ी देर में ही मेरा सेशन है, तो उस सेशन में भी जुड़ सकते हैं। पीडीएस बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, कल भी उसका हमने कुछ डिस्कशन किया था, उसके आगे हम वहां पर बात करेंगे। तो होप लेक्चर आपको क्लियर हुआ होगा, समझने आया होगा। अगर आपको ये सीरीज समझने आ रही है तो इसको जरूर हमको जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you very much for watching this, have a great day.